नमस्कार दोस्तों, तो आज के दिन हम बात करेंगे urja Global के बारे में, जो आपको पता है बहुत ही कम प्राइस के अंदर देखने को मिल जाता है। और अभी आज के दिन में वैसे देखें तो स्टॉक ने लो सर्किट देखने को मिल जाता है, जो करीबन एक परसेंट के आसपास है, डाउन की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। तो डाउन इतना बड़ा देखने को नहीं मिलता, जो आपको पता है जीरो पॉइंट इक्यासी परसेंट के लगभग एक परसेंट के आसपास डाउन देखने को मिल जाता है। स्टॉक के अंदर कब तक तेज़ी आएगी, जैसे अभी नए इन्वेस्टर है जैसे बाय करने की सोच रहे हैं, एक टाइम इस स्टॉक ने तैंतीस रुपये हाई भी दिया, अभी अच्छा खासा लो भी देखने को मिल जाता है और हर दिन स्टॉक में गिरावट देखने को मिल जाती है। तो इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है वीडियो, तो वीडियो को पूरा लास्ट एंड तक देखना। तो दोस्तों आज के दिन वैसे भी हम बात करने वाले हैं कि इसके बारे में क्या हो सकता है आगे चल के और आने वाले फ्यूचर में कैसा स्टॉक रहने वाला है और नए इन्वेस्टरों के लिए अभी बाय करने की करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो इनके बारे में अभी सभी जानेंगे। बस आपका तीन चार मिनट लेंगे, ठीक है, बस तीन चार मिनट के अंदर वीडियो पूरी एंड कर देंगे। तो करीबन इसकी बात करें करंट प्राइस की, तो दोस्तों आपको पता है करंट प्राइस देखने को मिल जाती है जो बारह रुपये तीस पैसे का आसपास है। अभी मार्केट चल रहा है, ठीक है दोस्तों, मार्केट चलते हुए मैं वीडियो बना के बता रहा हूँ। स्टॉक डेफिनेटली जैसे सुजलॉन हो गया, urja Global हो गया, तो इनकी बहुत ज़्यादा आने वाले फ्यूचर में आपको पता है, सोच सकते हो कि नॉर्मल आप भी, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में स्टॉक कैसे रहने वाला है, तो आपको पता है इनकी बहुत ज़्यादा नीड रहेगी। जैसे कोई भी उठा लो, आज ऊर्जा के बगैर कोई काम नहीं होता हमारा, कोई भी एक्स वाई जेड, ठीक है, तो इसके बगैर आप सोच सकते हो। वैसे फाइव दिन की भी बात करें स्टॉक ज़्यादा इतनी गिरावट देखने को नहीं मिलती है, जो करीबन एक पॉइंट बीस परसेंट के आसपास लो देखने को मिल जाता है हमें। जैसे अभी पुराने इन्वेस्टर हो गए, मंथली के पहले जिन्होंने बाय करके रखा है मंथली छः मंथली के अंदर, अब जैसे छः मंथ की भी बात कर ले तो उनका इतना बड़ा लॉस देखने को नहीं मिलता है। जैसे साल भर की बात करें ना, तो यहाँ पे दोस्तों आपको पता है स्टॉक ने सौ परसेंट के आसपास रिटर्न निकाल के दिया है, यानी पैसा एक गुने का दो गुना स्टॉक ने बनाया है, ठीक है, तो बुरा भी नहीं बोल सकते। अब जैसे मंथली की फाइव वर्ष की बात करें, लगभग आपको पता है स्टॉक ने साढ़े बारह सौ गुना रिटर्न स्टॉक ने निकाल के दिया, ठीक है, साढ़े बारह सौ गुना रिटर्न निकाल के दिया। कौन इसको भला बुरा बोलेगा, तो आपको पता है इन लोगों ने पाँच साल आपके वेट किया है इस स्टॉक के अंदर, फाइव वर्ष वेट किया है इन लोगों ने। अगर इंतज़ार करोगे तो सब कुछ हासिल करोगे, इंतज़ार ही नहीं होगा आपसे तो कुछ भी नहीं आपके हाथ में कुछ भी नहीं बचेगा, उल्टा आप अपना लॉस लगा के जाओगे। जैसे ये आप देख पा रहे होंगे, तो आपको पता है इन लोगों ने बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया है, करीबन पाँच साल तक इंतज़ार किया है इस स्टॉक की तेज़ी देखने के लिए, ठीक है। तो आप लोग इसे मैं बोलता हूँ, आप लोग एक या दो साल तक होल्डिंग करके चलोगे तो अच्छा भला रिटर्न देखने को इस स्टॉक से मिल जाएगा। और बाकी देखो दोस्तों, आपकी पैसा डालने से पहले अपने एडवाइज़र से ज़रूर सलाह ले ले, क्योंकि आगे चल के फिर लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना खड़ी हो जाए, ठीक है। और कहीं भी कोई भी स्टॉक हो 20-30% अमाउंट एक बार में लगाइए, और जैसे डाउन की ओर जाता हुआ नज़र आ रहा है तो वहाँ पे आप 20-30% 10% जितना भी लगाना चाहो ऐसे करके 3-4 टाइम में आप लोग इसे बाय करो, ठीक है। अब मतलब आप लोग क्या करते हो कि अचानक मतलब 100% अमाउंट लगा देते हो ऐसे स्टॉक के अंदर, तो वहाँ तो आपका लॉस होना ही है दोस्तों, कोई भी हो, ठीक है। तो ऐसे समझदार बनो, कुछ अलग करो। ये मार्केट है, पैसा बनाना इतना आसान नहीं है जितना आप लोग सोच लेते हो, ठीक है। अब कुछ लोग ऐसे भी सोच लेते हैं कि स्टॉक अपर सर्किट के अंदर चल रहा है और अभी ऊपर जा रहा है, हम क्या करें इसके अंदर पूरा 100% अमाउंट लगा दे। वो गलती आप मत करो। जब स्टॉक ऊपर की ओर एकदम रिटर्न दे चुका होता है जब आप लोग ये सोचते हो, ठीक है। आप लोग अभी नहीं सोचते जैसे ये गिरावट के अंदर चल रहा है, तो कोई भी स्टॉक हो दोस्तों डेफिनेटली गिरावट के अंदर खरीदिए, वहाँ पे आप लोगों को प्रॉफिट होना ही होना है। कितना भी कितना गिरेगा, जोर लगा के कितना गिरेगा, नॉर्मली देखो गिरावट होती रहती है। अब जैसे मैक्सिमम की बात करें तो स्टॉक में इतनी ऑल टाइम में भी हमें गिरावट देखने को नहीं मिलती है। तो स्टॉक बहुत मजबूत है, आपको पता है। मार्केट कैप की भी बात कर ले दोस्तों तो लगभग आपको पता है बहुत बड़ा देखने को मिल जाता है, जो सात सौ उनतीस करोड़ के आसपास है, ठीक है। एक हाई भी था जो तैंतीस रुपये चालीस पैसे के आसपास था, एक लो भी था जो चार छः रुपये पाँच पैसे के आसपास था। अब भी बात हम कर ले कि urja Global आगे चल के क्या हो सकता है फ्यूचर में, हमारे लिए सही स्टॉक है या नहीं है। दोस्तों डेफिनेटली सही स्टॉक है। आप मैं ये नहीं कहता कि ज़्यादा क्वांटिटी आप बाय करके चलो, बस नॉर्मली ठीक है, पोर्टफोलियो के अंदर ज़रूर ऐड करो। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, जो लोग चैनल से नहीं जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना।